वीडियोस देखने के लिए सब्सक्राइब करें Jansatta dot com, bell icon दबाकर पाएं लेटेस्ट नोटिफिकेशन।
नमस्कार, Jansatta में आपका स्वागत है और मैं हूँ कुमार संभव जैन। आज तारीख है 20 मार्च और दिन है शुक्रवार का। आज का सूरज इंसाफ की किरणें लेकर आया। दिल्ली गैंगरेप के चारों दोषियों को सात साल तीन महीने और चार दिन बाद आज फांसी दी गई। आज के लाइव बुलेटिन में हम इस केस पर चर्चा करेंगे, साथ ही मध्य प्रदेश के सियासी घमासान का भी जिक्र होगा। देश दुनिया में कोरोना वायरस के कहर से आपको अपडेट कराएंगे। इसके अलावा Pm modi के janata curfew के बारे में भी पूरी जानकारी देंगे। तो हम शुरुआत करते हैं दिल्ली गैंगरेप केस के दोषियों की फांसी की खबर से। आखिरकार सात साल बाद आज सुबह साढ़े पांच बजे दिल्ली गैंगरेप केस में इंसाफ मिल गया। चारों दोषियों को फांसी के फंदे पर चढ़ा दिया गया, लेकिन इससे पहले दुष्कर्मी पवन ने दया याचिका खारिज करने के फैसले को चुनौती दी थी। रात ढाई बजे सुप्रीम कोर्ट खुला, सवा तीन बजे तक सुनवाई होती रही। इसके बाद तीन जजों की बेंच ने याचिका को खारिज कर दिया। सुबह साढ़े पांच बजे तिहाड़ में जेल नंबर तीन में दुष्कर्मी मुकेश, पवन, विनय और अक्षय को फांसी दे दी गई। घड़ी में जैसे ही सुबह साढ़े पांच बजे का वक्त हुआ, तिहाड़ में मौजूद जल्लाद पवन ने लीवर खींच दिया और दोषियों को फांसी पर लटका दिया गया। फांसी से पहले दिल्ली गैंगरेप के दोषी किस कदर खौफ में थे, ये जेल में मौजूद लोगों ने अपनी आंखों से देखा। फांसी के लिए ले जाते वक्त चारों दोषियों के चेहरे पर डर साफ देखा जा सकता था। बताया जा रहा है कि इस दौरान एक दोषी इतना ज्यादा घबरा गया कि फांसी घर में जमीन पर ही लेट गया था। दिल्ली गैंगरेप पीड़िता की मां ने फांसी के बाद कहा कि हमारी बेटी इस दुनिया में नहीं है और नहीं वापस, ना ही वो वापस लौटेगी। हमने उसके जाने के बाद ये लड़ाई शुरू की, यह संघर्ष उसके लिए था, लेकिन हम अपनी और बेटियों के लिए लड़ाई जारी रखेंगे। उन्होंने अपनी अपनी बेटी की तस्वीर गले से लगाई और कहा, आखिरकार तुम्हें इंसाफ मिल गया। ये एक लंबा संघर्ष था, आज हमें न्याय मिला। ये दिन देश की बेटियों को समर्पित है। हम सुप्रीम कोर्ट से ऐसे दिशा निर्देश जारी करने का अनुरोध करेंगे ताकि भविष्य में अपराधी अपने बचाव के लिए किसी तरह की तिकड़म न अपना सकें। दोषियों को फांसी के बाद अब महिलाएं निश्चित रूप से खुद को सुरक्षित महसूस करेंगी। मैं न्यायपालिका और सरकार को धन्यवाद देती हूं। तो ये थी दिल्ली केस से जुड़ी पूरी रिपोर्ट। अब हम रुख करते हैं मध्य प्रदेश की ओर, जहां पर सियासी घमासान कई दिन से जारी है। मध्य प्रदेश में कांग्रेस की kamal nath सरकार बचेगी या वहां बीजेपी का कमल खिलेगा, इसका फैसला आज शाम पांच बजे तक हो जाएगा। विधानसभा का विशेष सत्र 20 मार्च को दोपहर दो बजे बुलाया गया है। ये सत्र सुप्रीम कोर्ट के आदेश पर बुलाया गया है। फिलहाल सीएम kamal nath ने 11 बजे विधायक विधायक दल की बैठक बुलाई है। माना जा रहा है कि बहुमत परीक्षण से पहले वे इस्तीफे की पेशकश कर सकते हैं। वहीं दिग्विजय सिंह ने इशारों में कहा है कि kamal nath सरकार के पास नंबर नहीं है, यानी कि उनके पास बहुमत नहीं है। आपको बता दें कि कांग्रेस के सभी 22 विधायकों के इस्तीफे स्वीकार होने के बाद संख्या बल में बीजेपी सबसे बड़ी पार्टी बन गई है। उसके पास 107 विधायक हैं।
वहीं कांग्रेस के पास स्पीकर समेत सिर्फ बानवे विधायक रह गए हैं। कांग्रेस के पास निर्दलीय और सपा बसपा के साथ विधायकों का भी समर्थन है। ऐसे में अगर फ्लोर टेस्ट होता है तो kamal nath के लिए सरकार बचाना बहुत मुश्किल होगा। ऐसे में अगर सरकार गिरी तो राज्यपाल भाजपा को बहुमत साबित करने का मौका दे सकते हैं। ऐसे में पंद्रह साल बाद एक डेढ़ साल के लिए वनवास झेला बीजेपी ने, लेकिन हो सकता है कि बीजेपी की मध्य प्रदेश की सत्ता पर फिर वापसी हो जाए। ये है मध्य प्रदेश की बातें, लेकिन अब हम आपको अपडेट कराते हैं कोरोना वायरस से। देश में क्या पूरी दुनिया में कोरोना वायरस का कहर पूरी बुरी तरह फैल रहा है। इसके चलते पूरी दुनिया में अब तक दस हज़ार इकतालीस लोगों की मौत हो चुकी है। चीन और इटली में कहर बरपाने के बाद कोरोना की वजह से अब स्पेन में हालात बिगड़ गए हैं। यहाँ की राजधानी मैड्रिड में हर दस में से आठ लोग इस बीमारी की चपेट में हैं। वहीं अमेरिका के दो सांसद भी कोरोना वायरस से इन्फेक्टेड पाए गए हैं। नेपाल ने विदेशियों के आने पर रोक लगा दी है तो पाकिस्तान ने वाघा बॉर्डर बंद कर दिया है। वहीं ब्रिटेन ने आखिरकार स्कूल बंद करने का ऐलान कर दिया है। कोरोना वायरस की मार से जूझ रहे इटली में मरने वालों की संख्या चीन से भी ज्यादा आगे हो गई है। दुनिया में अब इटली में कोरोना वायरस से सबसे ज्यादा मौतें हुई हैं। गुरुवार को इटली में चार सौ सत्ताईस लोगों की कोरोना वायरस से मौत हो गई, जिसके बाद मरने वालों का कुल आंकड़ा चौंतीस सौ पांच हो गया। चीन में अब तक बत्तीस सौ पैंतालीस लोग इस बीमारी के चलते अपनी जान गंवा चुके हैं। कोरोना के कहर को देखते हुए बारह मार्च से ही इटली में लॉकडाउन है और इसे अब अनिश्चित काल के लिए बढ़ा दिया गया है। ईरान में भी कोरोना वायरस के चलते हालात काफी ज्यादा खराब है। देश में हर दस मिनट में एक शख्स कोरोना वायरस की इसे दम तोड़ रहा है। ईरान के स्वास्थ्य मंत्रालय के प्रवक्ता कियानुश जहांपुर ने एक ट्वीट में जानकारी देते हुए कहा कि एक घंटे के भीतर पचास लोग इन्फेक्शन के शिकार हो रहे हैं। ईरान में बीते एक दिन में एक सौ उनचास लोगों की मौत हो गई और एक हजार से अधिक लोगों में इन्फेक्शन पाया गया। ताजे ये नए मामले सामने आए हैं। वहीं रूस में भी कोरोना वायरस से पहली मौत हो गई। यहाँ एक बुजुर्ग महिला की मौत हुई है और ये गुरुवार को दर्ज की गई मौत। ये वह मास्को के एक अस्पताल में भर्ती थी। स्वास्थ्य अधिकारियों ने कहा कि उन्यासी वर्षीय महिला के में कोरोना वायरस के इन्फेक्शन की पुष्टि हुई थी। उन्हें तेरह मार्च को अस्पताल में भर्ती कराया गया था। उन्हें डायबिटीज और हार्ट से संबंधित रोग भी थे। अब हम बात कर लेते हैं देश की कि देश में क्या हाल है भारत में, यानी कि देश में कोरोना से इन्फेक्टेड मरीजों की संख्या बढ़कर एक सौ पचानवे हो चुकी है। आज बीस नए मामले सामने आए हैं। इनमें एक सौ तिरसठ भारतीय हैं और बत्तीस विदेशी शामिल हैं। वहीं चार लोगों की मौत हो चुकी है। इसके अलावा गुड न्यूज ये है कि बीस लोग पूरी तरह से ठीक भी हो चुके हैं। नोवेल, नोवेल कोरोना वायरस से बचाव पर महाराष्ट्र के स्वास्थ्य मंत्री रा, राजेश टोपे ने शुक्रवार को बड़ा बयान दिया। उन्होंने कहा कि अगर कोरोना वायरस के खिलाफ जंग में अगर जरूरत पड़ी तो पूरा राज्य बंद कर देंगे। बता दें कि ये वायरस देश के बीस राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों में फैल चुका है। सबसे ज्यादा मामले महाराष्ट्र से सामने आए हैं, जहां अभी तक सैंतालीस केस रजिस्टर हो चुके हैं।
अब इस मामले में हम बताते हैं कि Pm Modi ने कल शाम को जो देश के नाम एक संबोधन किया था उसमें उन्होंने क्या कहा। कोरोना वायरस के बढ़ते हुए खतरे को देखते हुए Pm Modi ने गुरुवार गुरुवार रात देश को संबोधित किया। उन्होंने कहा, ये संकट ऐसा है जिसने विश्व भर में पूरी मानव जाति को संकट में डाल दिया है। बीते कुछ दिनों से ऐसा लग रहा है कि जैसे हम संकट से बचे हुए हैं, सब कुछ ठीक है। वैश्विक महामारी कोरोना से निश्चिंत हो जाने के लिए ये सोच सही नहीं है। पीएम ने लोगों से अपील की कि वे janata curfew लगाएं। अब हम आपको समझाते हैं कि आखिर ये janata curfew है क्या। Pm Modi के मुताबिक इस रविवार यानी 22 मार्च को सुबह 7 बजे से रात 9 बजे तक कोई भी व्यक्ति अपने घर से बाहर ना निकले, अपने आप से कर्फ्यू जैसे हालात करने हैं। पीएम ने अपील की है कि संभव हो तो हर व्यक्ति प्रतिदिन कम से कम 10 लोगों को फोन करके कोरोना वायरस से बचाव के उपायों के साथ साथ janata curfew के बारे में भी जानकारी दे। Pm Modi ने यह भी कहा कि रविवार को ठीक पांच बजे हम अपने घर के दरवाजे पर खड़े होकर पांच मिनट तक ऐसे लोगों का आभार व्यक्त करेंगे जो कोरोना वायरस के खिलाफ लड़ाई लड़ रहे हैं। उन्होंने कहा, यह एक janata curfew एक प्रकार से भारत के लिए एक कसौटी की तरह होगा। पीएम के मुताबिक 22 मार्च को हमारा यह प्रयास हमारे आत्मसंयम, देश हित में कर्तव्य पालन के संकल्प का एक प्रतीक होगा। 22 मार्च को janata curfew की सफलता, इसके अनुभव हमें आने वाली चुनौतियों के लिए भी तैयार करेंगे। तो ये थी अब तक की बड़ी खबरें जिनसे हमने आपको रूबरू करा दिया। दिन में और भी कई घटनाएं होंगी, दिल्ली केस की अंदरूनी रिपोर्ट्स होंगी जिन्हें Jansatta दिन भर आपके लिए लेकर आएगा। तब तक बने रहिए Jansatta के साथ।